यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट आ रही है कि रिज़ल्ट आज रात या फिर कल सुबह तक जो है एनटीए के द्वारा जारी कर दिया जाएगा। तो ये मुझे नहीं समझ में आ रहा है कि यहाँ पर जो बच्चों ने क्लेम किया था क्वेश्चन सोलह तारीख तक, क्या ये सत्रह तारीख में ही रिजॉल्व हो गया? क्योंकि अट्ठारह तारीख को रात को अगर हम बात करें, आपके फाइनल Answer key आई थी, दैट इज़ नॉट रिवाइज्ड. क्योंकि अगर हम बात करें कुछ ऐसे भी प्रोग्राम्स थे जिसकी जो Answer key एज इट इज़ थे, जबकि छः से सात क्वेश्चन रॉन्ग थे। अगर प्रोविजनल Answer key को आप मैच कराएंगे, सेम वही वाला Answer key था, यानी कहीं ना कहीं आपके ग्रीवेंसेस को रीएड्रेसल यहाँ पर नहीं किया गया, यानी आपके जो Answer key पे क्लेम थे उसको चेक नहीं किया गया है और डायरेक्ट इनके पास ही Answer key पड़ी हुई थी जिसको कि इन्होंने पब्लिश कर दिया। यानी ये जल्दी रिज़ल्ट देंगे, इनकी प्रक्रिया ज़्यादा फास्ट रहेगी, बट यहाँ पर पैसे भी लेंगे और आपको रिवाइज्ड और करेक्ट Answer key नहीं दी जाएगी। ठीक है, लगभग पाँच से छः क्वेश्चन गलत भी हैं बहुत सारे क्वेश्चन आपके Answer key में। आप जो है ट्वीट भी देख सकते हैं जा कर के, आप बच्चों के कमेंट पढ़ सकते हैं। ठीक है, ऐसा हुआ है। एम ए इकोनॉमिक्स के फ़ेज़ वन के पेपर में भी बहुत सारे क्वेश्चन गलत थे, बट वहाँ पर कोई भी चेंजेस नहीं किया गया है, एज इट इज़ वही प्रोविजनल Answer key आपके फाइनल Answer key में भी देखने के लिए मिली है, यानी आपकी Answer key रिवाइज नहीं आई है करेक्शन के बाद। Result अनाउंस करेंगे, अभी आपको रिज़ल्ट में भी इशू दिखेगा, क्योंकि जब रिज़ल्ट आएगा आप देखेंगे कि आपका नंबर कम भी आ रहा है, कुछ बच्चों का ज़्यादा ज़्यादा जाएगा तो खुशी की बात है, पर कम भी आ जाएगा, आप देखिएगा जो फाइनल Answer key आएगी। पर यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल ये उठता है, जो बच्चे यहाँ पर छः से सात क्वेश्चन के लिए क्लेम करने गए उनका क्या हुआ, उनके पैसे कहाँ गए? ये सत्रह तारीख तक पूरे सा क्वेश्चन सॉल्व हो गए थे आपके, और ये Answer key एज इट इज़ कुछ पेपर्स के क्यों हैं ये समझ में अभी तक नहीं आया, ये अनआंसरेबल है। आपको क्या लग रहा है कि ये सही हुआ है आपके साथ? अगर अगर इस चीज़ को आप फील कर रहे होंगे तो आप समझ समझ रहे होंगे मेरी बातों को। और लगातार चैलेंज करने के लिए भी बच्चे पैसे देंगे, फिर डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में भी रजिस्ट्रेशन करने के लिए बच्चे पैसे देंगे, फिर उसके बाद जो है आपके उनका एडमिशन भी लास्ट मोमेंट में नहीं हुआ तो फिर उसके बाद कम से कम और यूनिवर्सिटीज़ में जाकर रजिस्ट्रेशन करेंगे, तो सारा बिजनेस ये ऐसे चलता रहेगा, है ना। यानी यहाँ पर no single window available for student, और ना ही इनके चैलेंजेस को एक्सेप्ट किया गया और ना ही उसको एक दिन में सॉल्व किया गया, क्योंकि यूजी के लिए जितना समय लगा है Result Announcement और Answer key को करेक्ट करने में, पीजी में इतना जल्दी क्यों हुआ, कैसे हुआ, अभी तक समझ में आया। जबकि आप देखेंगे कि बहुत सारा, बहुत ज़्यादा, कम से कम फाइव लाख के आसपास का एप्लीकेशन आपके पीजी कोर्सेज में है। नहीं नहीं में तो हर जो है आपके उसमें सब्जेक्ट्स में कम से कम पाँच छः सात आठ ऐसे क्लेम गए हुए हैं। पर ये आंसर की आ जाए इट्स ओके, रिज़ल्ट भी आ जाए ये भी सही है, बट यहाँ पर जो इतना ज़्यादा पैसा लेना और फिर उसके बाद चैलेंज को एक्सेप्ट नहीं करना और ना ही उसको सही करना, ये थोड़ा सा गलत है, ठीक है। अभी आपके रिज़ल्ट आने के बाद भी आप पैनिक करोगे, आप देखो देखोगे कि आपका रिज़ल्ट में भी मार्क्स कम आ रहा है, फिर आप खुद बोलोगे कि अरे मेरा तो नंबर ज़्यादा आ रहा था और मैं अब मार्क्स कम हो गया, आप लोग ये भी देख सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपके एन टी ए अभी भी करेगा और ये पिछले साल भी किया था, ठीक है। डायरेक्ट आपके कुछ समय में रिज़ल्ट आ गया था, है ना। ऐसे ही आपके साथ इस वर्ष भी हो रहा है, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं दिख रहा है, ठीक है। चलो कोई भी अपडेट आएगी देंगे आपको। अगर ये सारी समझ में चीज़ें आई होंगी तो हमें भी आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में आप क्या फ़ील कर रहे हो। जुड़े रहिएगा चैनल पे, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलेगा फॉर लेटेस्ट अपडेट। धन्यवाद।